Your loan has been disbursed का क्या अर्थ होता है, ये आज की इस वीडियो में सीख लेते हैं। Your loan has been disbursed का मतलब होता है कि आपका ऋण जो है वो वितरित कर दिया गया है। वितरित करने का मतलब है, डिसबर्स करने का मतलब है कि वो बैंक ने उसको रिलीज़ कर दिया है और आपके खाते में आ गया है या आपके नाम का जो है चेक या डिमांड ड्राफ्ट जो भी आपने अप्लाई किया था वो बन गया है, यानी कि आपका जो लोन है वो अप्रूव हो गया है और आपको मिल गया है। मिलने का मतलब ये है, क्या हो सकता है अगर आपके अकाउंट में आना हो तो अकाउंट में आ गया होगा, नहीं तो आपके नाम से अगर चेक बनना है या डीडी बनना है तो वो आपका रेडी हो गया है। आप अपने जो भी अधिकारी हैं या जो भी एग्जीक्यूटिव आपसे टच में हैं उनसे बात कर सकते हैं, वो इसके बारे में आपको और अधिक जानकारी दे देंगे कि अब आपको ये अमाउंट आपके अकाउंट में कैसे आएगा या आपको ये चेक कहाँ से मिलेगा। और ये आपके लिए खुशखबरी है कि आपका लोन अप्रूव हो गया है। लोन अप्रूव होने के बाद आपको मिल भी गया है, डिसबर्स भी हो गया है।
अब आप ऐसे ही किसी भी वर्ड का मतलब हिंदी और इंग्लिश में यूट्यूब पर सर्च कर सकते हैं, आपको मेरी वीडियो मिल जाएगी जिसमें आप बिना किसी फालतू बकवास के सीधा उस वर्ड का मतलब समझ पाएंगे। तो ऐसी ही वीडियोस को देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें।